कॉंगरस ने खरण से आम आदमी पार्टी के उमीदवार कवर संधू पर अपने बेटे को SEPC कॉलेज में दाखिला करवाने के लिए काली दल की मदद लेने का आरोप लगा है जुस पर कवर संधू ने कहा है कि अगर आरोप साबित हो गया तो वे अपने बेटे की डिगरी व आए आम आदमी पार्टी के खरण से उमीदवार कमर संधू आरोपों के घेरे में हैं कॉंगरस ने आरोप लगाया कि संधू ने पत्रकार रहते हुए अकाली दल की सरकार से फायदा उठाते हुए अपने पुत्र को SEPC के मेडिकल कॉलेज में NRI कोटे से दाखिल करवाया उनर कमर संधू ने कॉंगरस के आरोपों पर सपश्टी करन दिया कमर संधू ने कहा कि उन्होंने अपने बेटे का दाखिला NRI कोटे से जरूर करवाया था पर पूरे नियमों के मताबिक अगर कॉंगरस के आरोप साबित हो जाएं तो वै अपने बेटे की डिगरी वापिस कर देंगे बिल्कुल सही गाल है एनराई कोटे दे चोने ड्मिशन लई है तो तानी होनकी सिस्टम है पर अज तो 15 साल पहलों एनराई दी सीट जड़ी है जो खाली जन्दी हुए एनराई ना उन ते लोकल कंडिडेट्स उनने पैसे दे के लेसे दे से पर पूरे पैसे दे के लई है कोई साबद कर दे पिए गोलक चोने पैसा आ रहे है तो तो ते डिगरी वापस दे देननों त्यार है हुदर कॉंग्रस ने कमर संधू के सपकी हैं कॉंग्रस ने कहा कि एनराई कोटे से इतने उम्मीदबार होने के बावजूद कमर संधू के पुत्र को ही दाखिले में प्रात्मिक्ता क्यूं दी गई सिरफ इतना ही नहीं कॉंग्रस ने कमर संधू की तरफ से कॉंग्रस के नेताओं और माफिया के साथ मिले हुए आरोप साबित करने की भी चुनोती दी हुदरा काली दल का कहना है कि अकसर सरकार पत्रकारों की सेवाओं को ध्यान में रखते हुए उनकी मदद करती है पर किसी खास उमीदवार का किसी भी तरह से पक्ष नहीं लिया गया अधर श्रोमनी अकाली दल ने कांगर्स के अरोपों को खार्ज किया है वहीं आम आदमी पार्टी ने इसे कांगर्स की बकलाट करार दिया है जक्तार बुलर जी मीडिया चंडिगर